नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Live. मैं हूं अभिषेक मिश्रा। Bihar के सियासी गलियारों से इस वक्त बड़ी खबर है और खबर Ritlal Yadav को लेकर है। आप जानते हैं दानापुर सीट से आरजेडी के विधायक हैं और उनको लेकर कई तरह के कयास लगते रहे हैं। चुनाव परिणाम आने के बाद ये खबरें भी अंदर खाने से सामने आती रहीं कि जिस तरह से महागठबंधन की सरकार बनते बनते रह गई और कुछ सीटों के फासले से महागठबंधन पिछड़ गया, तो कुछ लोगों की टीम बनाई गई है कि जीतन राम मांझी और मुकेश सहनी को अपने पाले में लाया जाए, उनको मनाने की कोशिश हो, बाकी जो निर्दलीय विधायक हैं उनको मनाने की कोशिश हो और किसी तरह से महागठबंधन की सरकार बने, ये कोशिश जारी रहे। और Ritlal Yadav उन चार लोगों की टीम में से एक हैं जिनको ये जिम्मेदारी दी गई है कि आप ज़मीन तैयार करें जिसमें महागठबंधन की सरकार बन सके। तो रीतलाल को लाल Ritlal Yadav को लेकर यह खबरें लगातार आती रही हैं, लेकिन Ritlal Yadav को लेकर एक दूसरी खबर हम आपको बताने जा रहे हैं। दरअसल लोगों को लोगों की शिकायत होती है कि जनता से किया वादा नेता भूल जाते हैं, चुनाव खत्म तो वादे भी खत्म और फिर जनप्रतिनिधि दिखाई नहीं देते। Ritlal Yadav इस मिथक को तोड़ते हुए नजर आ रहे हैं और अब तक तो यही होता हुआ दिख रहा है। चुनाव जीतने के बाद उनकी उनके इलाके की जो समस्या है और जो सबसे बड़ी समस्या है जल जमाव की, दानापुर विधानसभा क्षेत्र के कई इलाके जल जमाव से ग्रस्त हैं और लोगों लोग जो हैं इससे बेहाल हैं। तो Ritlal Yadav चुनाव जीतने के बाद लोगों को इस समस्या से निजात दिलाने के लिए जुटे हुए हैं और लगातार वो कोशिश भी कर रहे हैं। न सिर्फ उन्होंने जल जमाव प्रभावित इलाकों का जायजा लिया है, बल्कि जेसीबी और दूसरे उपकरणों के जरिए ये कोशिश उनकी है कि इस इलाके को जल जमाव से मुक्ति दिलाई जाए और जो वादा उन्होंने आम लोगों से किया है चुनाव से पहले उसको पूरा किया जाए। और Ritlal Yadav काफ़ी ज़्यादा वोटों से चुनाव जीते हैं और चुनाव से पहले ये खबर थी कि वो निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे। उन्होंने साफ कहा था कि अगर पार्टी टिकट नहीं देगी तो मैं निर्दलीय चुनाव लड़ूंगा। उनके निर्दलीय चुनाव लड़ने के कयास इसलिए भी थे क्योंकि तेजस्वी यादव करिश्मा राय को ले आए थे पार्टी में और उन्होंने उनको शामिल कराया था। करिश्मा राय दानापुर सीट से चुनाव की तैयारी भी कर रही थी, लेकिन अंतिम वक्त में रातों रात फैसला यह हुआ, तेजस्वी यादव ने यह फैसला किया कि दानापुर सीट से टिकट Ritlal Yadav को दिया जाए। Ritlal Yadav को टिकट मिला और भारी अंतर से वो चुनाव जीते हैं। तो चुनाव जीतने के बाद वो फुल एक्शन मोड में हैं और जल जमाव से मुक्ति के लिए अभियान चला रहे हैं। लोगों को जल जमाव की समस्या से मुक्ति दिलाने के लिए वो अभियान चला रहे हैं। तमाम जो उपकरण होते हैं, जेसीबी और जो दूसरे उपकरण हैं, उनको मंगाया जा रहा है ताकि इस समस्या का निदान हो सके। तो कम से कम Ritlal Yadav जनता से किया हुआ वादा पूरा करते नजर आ रहे हैं। चुनाव जीतने के बाद ये एक सुखद तस्वीर दानापुर विधानसभा क्षेत्र से सामने आ रही है। हालांकि आगे देखना होगा कि Ritlal Yadav कितने खरे उतरते हैं जनता की उम्मीदों पर। इस खबर में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।